वंदे विदेह तनया पद पुंडरीकम कैशोर सौरभ समाहृत जोगी चित्तम हंतुम त्रिताप मनिषम मुनिहंस सेभ्यम सन्मानशाली परिपीत पराग पुंजम। श्री गुरु चरण सरोज रज निज मन मुकुर सुधारी बरनउँ रघुबर बिमल जसु जोदायक फल चारी। सियावर रामचंद्र की जय। श्री राम जय राम जय जय राम।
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 जय जय विघ्न हरन हनुमान।
जय जय विघ्न हरन हनुमान।
जय जय सिद्धि करण हनुमान।
जय जय सिद्धि करण हनुमान।
कौशल्या के प्यारे राम।
कौशल्या के प्यारे राम।
दशरथ राज दुलारे राम।
दशरथ राज दुलारे राम।
संतन के रखवारे राम।
संतन के रखवारे राम।
श्री राम जय राम जय जय राम। धर्म की अधर्म का प्राणियों में विश्व का गौ माता की गौ हत्या सनातन धर्म की महामंडलेश्वर स्वामी विद्यागिरी जी महाराज की महामंडलेश्वर स्वामी देवेंद्रानंद गिरी जी महाराज की
जय हो, नाश हो, भावना हो, कल्याण हो, जय हो, बंद हो, जय हो। जय हो। जय हो।
तीर्थराज प्रयाग की समस्त संत गणों की समस्त भक्त गणों की ओम नमः पार्वती पते हर हर महादेव।
जय हो। जय हो। जय हो।
तीर्थराज प्रयाग को प्रणाम करते हैं, जिनकी कृपा से इस क्षेत्र में हम और आप भगवत चर्चा कर पा रहे हैं। माता गंगा को प्रणाम करते हैं, जिनकी गोद में बैठकर हम और आप कल्पवास का आनंद ले पा रहे हैं। और जो कल्पवास नहीं कर रहे वो राम कथा एवं BHAGWAT KATHA या अन्य अन्य जितने भी सत्संग चल रहे हैं शिविरों में, संतों का दर्शन का लाभ ले रहे हैं।
तत्पश्चात परम श्रद्धेय महामंडलेश्वर स्वामी श्री विद्यागिरी जी महाराज, जिनके आशीर्वाद से आप सब यहाँ पर आए और हम सब मिलकर के यहाँ पर भगवत चर्चा का आनंद ले पा रहे हैं। माताओं बंधुओं, बड़ा सुंदर सारी संगीत मंडली व्यास जी के साथ सब बहुत सुंदर आपको नावान्न पारायण का पाठ सुना रहे हैं। तत्पश्चात भजनों के माध्यम से आप लोगों का आप लोगों को सद्बुद्धि दे रहे हैं, भगवान की भक्ति में सराबोर कर रहे हैं। आइए माताओं बंधुओं, ज्यादा विलंब न करते हुए, क्योंकि वैसे ही थोड़ा विलंब हो गया है, हम लोग सीधा आज प्रसंग पर आगे बढ़े। हम लोग कल चर्चा कर रहे थे, रावण के अवतार के विषय में चर्चा हुई थी और रावण का अवतार हो गया था। आगे आ, अगली अर्धाली से रावण का अवतार ही था। हम लोगों ने जहां पे कल चर्चा विराम की, गोस्वामी जी कहते हैं, भरद्वाज सुनु जाही जब होई विधाता बामो, तो धूरी मेरु सम जनक जम ताहि ब्याल समुदामो। परमात्मा विपरीत हो जाए ना तो धूल भी सुमेरु पर्वत के समान हो जाती है। पैदा करने वाला मारने के लिए दौड़ने लगता है और रस्सी भी सर बन के काटने दौड़ पड़ती है, यदि विधाता की नजरें टेढ़ी हो जाएं या आप विधाता से विमुख हो जाएं, दोनों बातें। तो वही जो राक्षस, वो जो राजा प्रताप भानु था, वही प्रताप भानु आगे जाकर के काल पाई मुनि सुनु सोई राजा, और भयो निशाचर सहित समाजा। क्या था वो? बोले दस सिर ताही बीस भुज दंडा, रावण नाम वीर बरिबंडा। रावण नाम का राक्षस हुआ वही। और जो उसका भाई था अरिमर्दन, वो अपर सुतहि अरिमर्दन नामा, भुज बल अतुल भयउ सो कुंभकर्ण बल धामा। वो कुंभकर्ण हुआ जो इनका सचिव था धर्म रुचि, वो विभीषण के नाम से प्रख्यात हुआ। माताओं बंधुओं, सचिव जो रहा धर्म रुचि तासु जासु, भयउ विमात्र बंधु लघु तासु, नाम विभीषण जेहि जग जाना, विष्णु भगत विज्ञान निधाना। भगवान विष्णु के सबसे बड़े भक्त हुए विभीषण। विमात्र बंधु, सगे भाई नहीं थे वो, ध्यान दीजिएगा। अब तीनों भाइयों ने बड़ी तपस्या की और तपस्या करने के बाद प्रभु प्रकट हुए। तो प्रकट हुए तो तीनों ने अपने अपने अनुसार वरदान मांगा, या यूं कहें कि भगवान की प्रेरणा से मांगना कुछ और चाहते थे, मांग कुछ और लिया। हुआ क्या कि थे तो बड़े अच्छे कुल में जन्म लिया था तीनों ने, तीनों ने बहुत सुंदर कुल में लिया था। पुलस्त के नाती थे रावण। उपजे जदपि पुलस्त कुल पावन अमल अनूप, लेकिन तदपि महिषुर श्राप बस भय सकल अघरूप। लेकिन वो जो श्राप लगा हुआ था ब्राह्मणों का, सब अघरूप हुए, निश्चर वंश में पैदा हुए। और तीनों ने परमात्मा की प्राप्ति के लिए, वरदान की प्राप्ति के लिए खूब तप किया। कीन्ही विविध तप तीनों भाई, परम उग्र सो बरनी न जाई। अब जब तपस्या की तो विधाता प्रकट हो गए। अब ब्रह्मा महादेव आए, ध्यान दीजिएगा, महादेव आए और महादेव जब गए तो सबसे पहले गयऊ निकट तप देखी विधाता, बोला मांगहूं बर प्रसन्न मैं ताता। आए प्रभु क्या चाहिए, क्या चाहिए? तो गही पद विनय कीन्ह दस सीसा। यहीं से आप देख लीजिए, सबसे पहली बात तो ये देख लीजिए माताओं बंधुओं कि यदि परिवार में तीन लोग हैं, माता पिता और बेटे हैं, बच्चा है, तो बड़ा ये सोचता है, बड़े को ये ख्याल रखना चाहिए कि छोटे को पहले उसकी जरूरत की बात हो जाए, तब हम अपने बारे में सोचेंगे। रावण पिता समान था, तुम पितु सरिस भले ही मोहि मारा। घर में पिता होता है तो पिता कमाता है, और कमाने के बाद माताओं बंधुओं पहले बच्चे की स्कूल की फीस, ड्रेस, बेटी के लिए कुछ ना कुछ, घर में राशन, कपड़ा लगता, बर्तन, नौकरों का खर्चा, आखिरी में कुछ बचता है तो लेता है, वरना कुछ आखिरी में अपने बारे में सोचता है पिता। मेरे कहने का ये अर्थ, बड़ों में यही बड़प्पन होना चाहिए। लेकिन आप रावण को देखिए, परमात्मा आए ना जब, गही पद विनय कीन्ह दस सीसा, तुरंत पहुंच गए। जैसे ही जैसे ही परमात्मा आए तो सबसे पहले पहुंच गए रावण अपने लिए मांगने, जबकि उनको कहना था कि पहले मेरे छोटों से पूछ लीजिए, मैं बाद में लूंगा। बोला वचन सुनहु जगदीशा, कि हम काहू के मरहि न मारे, और बानर मनुज जाति दोई बारे। मैं किसी से मारे ना मरो। ध्यान दीजिएगा, यही अपने आप में सबसे बड़ी वरदान था। माताओं बंधुओं, आप ये बताइए कि इसके बाद कुछ बाकी रह गया क्या? हम काहू के मरही न मारे, इसका मतलब अमृत तो मिल गया।
लेकिन ब्रह्मा जी इस बात को समझ गए कि हमारे महादेव इतने भोले भंडारी हैं और हमारे महादेव के पास ही ये शक्ति है कि वो किसी को अमर भी कर सकते हैं, चिरंजीवी भी कर सकते हैं। और अगर रावण ने ये वरदान मांग लिया कि हम काहू के मरही न मारे तो बहुत बड़ी दिक्कत हो जाएगी। इसलिए ब्रह्मा जी तुरंत पहुंच गए और ब्रह्मा जी ने कहा कि देखिए ऐसा है, ये वरदान आप नहीं मांग सकते। कहा क्यों? कहा इसलिए नहीं मांग सकते क्योंकि अमरत्व तो उन्हीं को मिलेगा जिन्होंने अमृत पिया है, बस। अब उसके बाद वरदान में कहीं कोई अमर अमर नहीं हो सकता। तो रावण ने कहा अच्छा कोई अमर नहीं हो सकता, फिर कोई अमर नहीं हो सकता। तो रावण ने कहा फिर अगर ऐसी ही बात है तो मुझको केवल एक व्यक्ति से ना मरूं मैं। बोले बानर, ध्यान दीजिएगा भाव बदल रहा हूं मैं, अर्थ बदल रहा हूं अर्धाली का। बोले बानर, तो भगवान ने कहा बानर का क्या अर्थ होता है? बानर का मतलब क्या? रावण बोलता है वानर, वो नर, वो नर। बोले कौन सा नर? रावण कहता है जिस नर के कर आपन बध बाची और हसे जानी विधि गिरा असाची। जब मैंने ब्रह्मा जी के विधि के लिखे जरत बिलो क्यों जब ही कपाला, और विधि के लिखे अंक निज भाला, और नर के कर आपन बध बाची हसे जानी विधि गिरा असाची। मैं उसी नर की बात कर रहा हूं। ब्रह्मा जी ने जिस नर के बारे में कहा है वानर, तो ब्रह्मा जी ने कहा कि देखिए ऐसा है, ये वानर का अर्थ तो हम लोग बानर समझते हैं, बानर मानने तो बंदर होता है भाई, तो आप वानर कह रहे हैं कि बानर कह रहे हैं, ये बात थोड़ा स्पष्ट करिए। तो रावण ने कहा यदि आप दूसरा भी समझ ही गए हैं, बानर भी अर्थ निकल रहा है तो बानर भी जोड़ लीजिए, हम कहाँ मना कर रहे हैं, दोनों ही जोड़ लीजिए। अरे कहा ये कहिए, तो कहा अच्छा पहले के लिए लिख लीजिए बानर, नोट करिए, बानर नोट कर लीजिए। तो बोले दूसरा भी वही अर्थ निकल रहा है, तो कहा दूसरा हम स्पष्ट कर दे रहे हैं मनुज। देखिए दोनों बात कही, कहा अगर उस बानर से आपको बानर समझ में आ रहा है तो उस बानर को पहले नोट करिए, और दूसरा हम और स्पष्ट किए दे रहे हैं कि बानर मनुज जाति धोई बारे, मनुज भी नोट कर लीजिए साथ में, दोनों लिख लीजिए, बानर और मनुज दोनों से ना मरे। तो भगवान ने कहा एवं मस्तु तुम बड़ तप कीन्हा। तो माता पार्वती ने कहा आपके बड़े भक्त थे, अरे अमृत भी दे देते। कहा मैं तो दे देता, मैं तो दे देता, लेकिन ब्रह्मा जी बगल में थे, उन्होंने बात की तो फिर मुझे भी समझ में आया कि हाँ शायद ऐसा भी हो सकता है। देखिए होता क्या है, बड़ा व्यक्ति तो कर देता है काम कई बार, जो उसके पी ए और असिस्टेंट होते हैं ना, मामला वो बिगाड़ देते हैं सारा।
ब्रह्मा जी ब्रह्मा जी ने कहा सर ऐसा हो ही नहीं सकता, आप आप कैसी बात कर रहे हैं, अमृत तो दे ही नहीं सकते, वो तो आप देखिए क्लॉज में लिखा है और इस प्रकार से जिसने अमृत पिया वही अमर होगा। तो महादेव ने कहा अच्छा ऐसी बात है, तो चलो फिर क्या किया जाए। महादेव कह रहे हैं वो ब्रह्मा जी ने सारा मामला वहां पे निपटाया। मैं ब्रह्मा मिली ते ही बर दीन्हा, मेरे साथ ब्रह्मा जी भी वहां मौजूद थे। तो रावण को वरदान मिल गया। अब माताओं बंधुओं दूसरे की तरफ गए, किन की तरफ? पुण्य प्रभु कुंभकर्ण पही गयो और तेही बिलो की मन विस्मय भयो। जैसे ही कुंभकर्ण के पास गए ना, तो भगवान ने सोचा, महादेव ने सोचा, ध्यान दीजिएगा कि भाई एक बार गणेश जी ने तो कुबेर को चिढ़ाने के लिए परेशान कर दिया था। गणपति भगवान को कुबेर ने पार्टी में बुलाया था, कहा था सपरिवार आइए, महादेव को कहा था। तो महादेव ने कहा हम तो नहीं आ पाएंगे, हमारा बेटा आ जाएगा गणपति गणेश जी। तो कुबेर को लगा रहे इतना सारा भोजन बनाया है और अकेले बच्चे को आप भेजेंगे, सारा बर्बाद हो जाएगा। तो गणेश भगवान ने वो लीला की, कुबेर का सारा खजाना खाली करवा दिया। होटलें बुक करानी पड़ी, तुरंत रेडीमेड थाली से लेकर के और जितना मंगवा सकते थे सब मंगवाया। लेकिन सारी होटलों का खाना खत्म, सारे भंडारे का खाना खत्म और कुबेर के घर का खाना खत्म। वो दुर्दशा हुई। सबक सिखाया कुबेर भगवान को गणेश जी ने। तो महादेव ने सोचा कि गणेश जी ने तो सबक सिखाने के लिए ये हालत की, लेकिन ये सामने जो विराजमान है इनको कोई सबक वबक सिखाने की आवश्यकता नहीं किसी को। ये अगर एक बार भी खा लिए ना भोजन और इसी प्रकार रोज करते रहे तो जो एही खल नित करब आहारू होई हई सब उजारी संसारू, तो सारा संसार उजड़ जाएगा अगर ये रोज इसी प्रकार से भोजन करते रहे। तो क्या किया, कहा माता सरस्वती जी जल्दी जाइए, शारद प्रेरिता सुमति फेरी, तो मांगे उ मास मांगे उ नींद मास सटकेरी। छह महीने के लिए कुंभकर्ण ने वरदान मांगा, हम छह महीने सोए छह महीने जागे। विभीषण बगल में बैठे हुए थे तीसरे, बेटा आप सबसे छोटे हो, आप भी कुछ मांग लो। तो गयो विभीषण पास पुनि, कहे पुत्र बर मांगो, ते ही मांगे भगवंत पद कमल अमल अनुराग। माताओं बंधुओं क्या हुआ, जब कुंभकर्ण के पास गए ना, तो कुंभकर्ण से कहा क्या चाहिए। कुंभकर्ण कहना चाहते थे इंद्रासन, इंद्रासन। तब तक कहा दौड़िए माता सरस्वती। तो माता सरस्वती भागी, तो वो इंद्रासन इंद्रासन करने वाले थे, जीप पलट गई, बोले निद्रासन।
तो इंद्रासन का निद्रासन हो गया। तो कह रहे हम ये नहीं कहना चाहते थे, बोले अब तो नोट हो गया जो होना था, अब आप, अब आप जाइए, अब तीसरे आइए। तो कुंभकर्ण को मिल गया निद्रासन। दरअसल हुआ क्या जानते हैं? हुआ ये बात आओ बंधुओं कि जब भगवान पहुंचे और भगवान ने कहा रावण आप क्या चाहते हैं, देखिए भाव, स्वामी अंगद जी महाराज का भाव, रावण आप क्या चाहते हैं? रावण ने कहा प्रभु मैं मैंने इतनी तपस्या किया, मैं चाहता हूं सोना, सोना, सोने के बर्तन, सोने की थाली, सोने के बिस्तर, सोने का फर्नीचर, सोने की दीवारें, सोने का शीशा, सोने का बाथरूम, हर जगह सोना सोना सोना, मुझे केवल सोना चाहिए। तो उनको सोने की लंका मिल गई। आगे सोना चाहिए। कुंभकर्ण से पूछा, कुंभकर्ण आप क्या चाहते हैं? कुंभकर्ण ने कहा प्रभु मेरा ये भाई मेरा ये भाई इतनी तपस्या किया, लोग कहते हैं कि रावण से विद्वान इस संसार में कोई नहीं, प्रभु ये मेरा भाई इतनी तपस्या करने के बाद आप सामने प्रकट हुए और आपको पाने के बावजूद आप सामने खड़े हैं, उसके बावजूद इसने आपसे वो भोग विलासवादी संस्कृति की सारी चीजें मांगी, सोना मांगा। आपको पा लेने के बाद इसने संसार का सुख मांगा, संसार का सोना मांगा। तो प्रभु मैं ऐसे नालायक भाई का मुंह तक नहीं देखना चाहता, इसलिए सोना तो मैं भी चाहता हूं, लेकिन चादर तान के सोना चाहता हूं। ऐसे नालायक भाई का मुंह नहीं देखूंगा मैं, मैं सोना चाहता हूं। और विभीषण से कहा, विभीषण आप कौन सा सोना चाहते हो? तो विभीषण ने कहा प्रभु ना मैं रावण वाला सोना चाहता हूं, ना कुंभकर्ण वाला सोना चाहता हूं, मैं तो आपके चरणों में सदैव सोना चाहता हूं। तो घयो विभीषण पास पुनि कहे पुत्र बर मांगो, तेहि मांगे भगवंत पद कमल अमल अनुराग। विभीषण ने भी वरदान मांगा। माताओं बंधुओं, अब रावण जैसे ही राजपाट संभाल लिया, राजा बन गया, तो राजा बनने के बाद उसने अनीति प्रारंभ कर दी। देखिए माताओं बंधुओं, समाज का यही दर्शन है, सत्ता जिसकी होगी प्रजा वैसी ही होती जाएगी। यथा राजा तथा प्रजा, राज्ञी धर्मिणी धर्मिष्ठाः पापे पापा समे समा, राजान मनुवर्तन्ते यथा राजा तथा प्रजा। जैसा राजा यदि अच्छा होगा तो प्रजा अच्छी होगी, और राजा यदि बुरा होगा तो प्रजा भी बुरी होगी। ध्यान दीजिएगा, प्रजा भी बुरी होती जाएगी। बहुत व्यवहारिक बात कर रहा हूं, ध्यान दीजिए भाई।
आज से बिल्कुल समाज का दर्शन बता रहा हूं इसमें आपको, माताओं बंधुओं याद करिए, आज से दस पंद्रह साल पहले, उत्तर प्रदेश की बात कर रहा हूं मैं, आज से पंद्रह साल पहले यदि आप उत्तर प्रदेश की सड़कों पे निकल जाते तो आप देखते कि हर गाड़ी में, हर सफारी पे, हर स्कॉर्पियो पे, हर जीप में, हर माने सत्तर प्रतिशत बड़े लोगों की बात, सबकी नहीं, सत्तर प्रतिशत लोगों के आप सफारी के आगे झंडा लगा हुआ देखते, हाथी का, हाथी का झंडा, बी एस पी। दस साल पहले निकल जाते आप देखने तो दस साल पहले वही सत्तर प्रतिशत गाड़ियों पे आप देखते साइकिल का झंडा लगा हुआ, साइकिल का। और आज आप निकल जाइए सड़कों पे तो आप सत्तर प्रतिशत गाड़ियों में देखेंगे कमल का फूल लगा हुआ। सत, हर युवा को आप भगवा भगवा अंगोछा पहने हुए देखेंगे। भाई एक दृष्टि से ठीक भी है, सब लोग कहते हैं कि किसी प्रकार धर्म दिख तो रहा है, वो ठीक है, मैं उसकी आलोचना नहीं कर रहा, लेकिन देखिए बारीक बात साथ में एक ये भी है कि उन युवाओं में से साठ प्रतिशत युवा, चालीस प्रतिशत हो सकता है धर्मपरायण हो, हो सकता है हिंदूवाद उनमें हो, धर्म के प्रति, राम जी के प्रति श्रद्धा हो, लेकिन उसमें से साठ प्रतिशत युवा जाने क्यों हमको लगता है कि उसका धर्म से कोई लेना देना खास है नहीं। भगवा पहन के, टीका लगा के, जाने क्यों मुझे ऐसा लगता है कि वो केवल सत्ता का सुख जिसे कहते हैं ना, सत्ता का सुख लेना है बस। पुलिस वाला हमारी बात सुन ले, अधिकारी को फोन करे तो हमारा काम हो जाए, बस। उसके अलावा राम जी क्या है, राम जी के विषय में, राम जी के चरित्र के बारे में कुछ पूछ लीजिए तो कुछ नहीं मालूम, धर्म के बारे में कुछ नहीं मालूम, क्योंकि कोई भी धर्म इस संसार का झगड़ा करना नहीं सिखाता है। तो जब झगड़ा करना नहीं सिखाता है तो हमारे युवाओं में इतना आक्रोश क्यों है, ये नहीं समझ में आता। मैं चालीस प्रतिशत उसमें अच्छे हैं, मैं ऐसा नहीं कह रहा, मैं साठ प्रतिशत की कह रहा हूं जो आप अच्छा है, आप राजनीति करिए, हिंदू धर्म को बढ़ावा दीजिए। किसने कहा हम सब हिंदू धर्म वाले हैं, हम सब लोग भगवान सनातन धर्म का प्रतिपादन कर रहे हैं, लेकिन थोड़ा सा समझ के, मेरा केवल इतना निवेदन है, ये सत्ता के सुख में मत करिए, केवल सबके साथ वैसा ही व्यवहार करिए। मैं तो कहता हूं जितने लोग भगवा वस्त्र या भगवा अंगोछा पहनते हैं। गौ माता के लिए कितने आजकल हत्याएं हो रही हैं माताओं बंधुओं, आप विचार करिए कितने लोगों के घर में गौ माता है जिसे पालते होंगे वो लोग नहीं। लेकिन कारण क्या है? ये ये ये, ये अभी की बात नहीं है, ये समाज का ही दर्शन है। कोई मैं इनके लिए नहीं कह रहा हूं, वर्षों से यही चलता चला रहा है। जैसा राजा होगा, जिसकी सत्ता होगी, समाज के समाज के साठ प्रतिशत लोग उसी की जय जयकार करने लगेंगे, उसी के रंग में रंग रंगने लगेंगे। वो अवसरवादी लोग हैं। चालीस प्रतिशत सिद्धांतवादी हैं जो सचमुच धन पे लगे। तो यहां पर भी मैं ये क्यों बात कहा, क्योंकि यहां पे भी ऐसा ही होने लग गया। क्या होने लग गया? फिर भी एक अच्छी बात है कि वो साठ प्रतिशत लोग येन केन प्रकारेण दिख तो रहे हैं भगवा पहने, बस यही समझ लीजिए। रावण के साथ क्या हुआ, जब रावण की सत्ता आई तो उसके लोग दिखने लग गए समाज में। धर्म कहीं छुप गया, धर्म का प्रतिपादन करने वाले न जाने कहां गायब हो गए। तो क्या बढ़ गया समाज में? गोस्वामी जी कहते हैं बाढ़े खल बहु चोर जुआरा, चोरी डकैती खल, ये लोग बढ़ गए, इन लोगों का साम्राज्य बढ़ गया। बाढ़े खल बहु चोर जुआरा, और जे लंपट पर धन पर दारा, मां नहीं मातु पिता नहीं देवा, साधुन सन करवा वही सेवा, जिनके यह आचरज भवानी, ते जान नहीं निश्चर सब प्राणी। तो क्या हुआ, ऐसे खल बढ़ गए, जे लंपट पर धन पर दारा। तो माताओं बंधुओं, मेरे कहने का ये अर्थ है, इस प्रकार से बढ़ने लग गए। और क्या हो गया दूसरी तरफ? दूसरी तरफ ये हो गया, रावण ने अध्यादेश दे दिया कि इस संसार में जाओ और जाकर देखो, कोई धर्म का नाम नहीं लेगा। जाओ जहां पर गायों की गौशालाएं हैं उनमें आग लगा दो। जाओ जाकर जहां पे ब्राह्मणों के आश्रम दिखे उनको तोड़वा दो। जाओ जहां पे संत निवास दिखे उनको नेस्त नाबूद कर दो, संतों को मार डालो, हत्या कर दो सबकी। जेही जेही देश धेनु द्विज पावही, तो नगर गांव पुर आग लगावही। लगा दो सब जगह आग। जेही विधि होई धर्म निर्मूला, सो सब करहु वेद प्रतिकूला। शुभ आचरण कतौ नहीं होई, कोई शुभ आचरण नहीं होना चाहिए कहीं। वेद देव विप्र गुरु मान न कोई, न कोई देवताओं को माने, न गुरु को माने, न ब्राह्मणों को माने। अब क्या हुआ माताओं बंधुओं, वही होने लग गया आचरण।
होने लग गया। संतों के यज्ञ, ब्राह्मणों के हवन पूजन, भगवान की भक्ति, धर्म सब गायब हो गया। तो जप जोग बिरागा, तप मख भागा, श्रवण सुनई दस सीसा, तही बहुविधि त्रासई देश निकासई, जो कह वेद पुराना, आपुन उठ धावई रह न पावई, धरी सब घालई खीसा, अस भ्रष्ट अचारा भा संसारा, धर्म सुनई नहीं काना, तही बहुविधि त्रासई देश निकासई। जो धर्म का नाम ले लेता था ना, जो भगवान का नाम ले लेता था ना, जो पूजा पाठ कहीं कर लेता था चोरी से, उस पर रासुका लगा दी जाती थी। राष्ट्रीय सुरक्षा कानून, शहर से तड़ीपार घोषित कर दिया जाता था, उसको देश से बाहर निकाल दिया जाता था। इसने भगवान का नाम कैसे ले लिया, भक्ति के बारे में बात कैसे कर ली, धर्म के बारे में बात कैसे कर ली। एक शायर कह रहा है कि रकीबों ने रपट लिखवाई है जाजा के थाने में, रकीबों ने रपट लिखवाई है जाजा के थाने में, खुदा का नाम लेता है फकीरा इस जमाने में। आज भगवान का नाम लिया जा रहा है, इसकी थाने में रिपोर्ट होने लग गई। और आप बताइए, ऐसा भी हम लोगों ने देखा है होते हुए समाज में कि राम कथा नहीं होनी चाहिए, सत्संग नहीं होना चाहिए, तो लाउड स्पीकर उठते हुए भी देखा गया। कहने का अर्थ है माताओं बंधुओं, रावण राज्य में धर्म कर्म सब बंद होने लग गया। धर्म सुनई नहीं काना, तेहि बहुविधि त्रासई देश निकासई, जो कह वेद पुराना। तो सब लोग बेचारे इधर भाग रहे हैं, क्या करें, कहां भागे। तो अतिशय देखी धर्म के ग्लानि। माताओं बंधुओं, रावण ने अध्यादेश पारित कर दिया था कि धर्म कहीं रह ही नहीं पाए। एक बार क्या किया उसने जानते हैं? उसने किया कि अपनी सारी सभा को बुलाया, सारे परिवार को दूर दूर से बुलाया और सभा लगाई। और सभा लगा के रावण ने यह अध्यादेश पारित कर दिया कि दसमुख बैठी सभा एक बारा, और देखी अमित आपन परिवारा, सुत समूह जन परिजन नाती, गणय को पार निशाचर जाति, सेन बिलो की सहज अभिमानी, और बोला बचन क्रोध मद सानी की सुनहु सकल। सबको बुला करके क्रोध में चढ़ के रावण बोलता है कि सुनहु सकल रजनी चर जूथा, हमरे बैरी विबुध बरूथा। ये जितने देवता है ना, ये जितनी देवताओं की सेना है ना, जो इनका मंडल है, ये सब हमारे बैरी हैं। मार दे। बोले ते सन्मुख नहीं करही लड़ाई, और देखी सबल रिपु जाई पराई। बड़े चालाक हैं ये देवता, ये सामने लड़ाई नहीं करते, अगर ताकतवर योद्धा आ जाता है तो भाग जाते हैं, छुप के निकल जाते हैं। तो राक्षसों ने कहा जो छुप के निकल जाए उनको कैसे मारा जाए भाई, जो सामने दिखेगा उससे तो युद्ध कर सकते हैं, छुप के निकल के भागेगा तो कोई उसको पकड़ के थोड़ी हम पकड़ने पकड़ने जाए, जाने कहाँ छुप जाए। उनको पकड़ने के लिए नहीं बोल रहा हूं। फिर बोले तिन्ह कर मरन एक विधि होई, और कहूं बुझाई सुनहु अब सोई। उनका उपाय बता रहा हूं कैसे मरेंगे वो, कैसे। बोले द्विज भोजन, ब्राह्मणों का भोजन बंद करा दो, मख यज्ञ बंद करवा दो, होम श्राद्धा, और सब कहे जाई करहु तुम बाधा। होम श्राद्ध सब बंद करा दो, सब पे बाधा करा दो, तो क्या होगा? बोले क्षुधा छीन बलहीन रिपु सहज ही मिली है आई। यही यज्ञ हवन तो ब्राह्मणों देवताओं का भोजन है, यज्ञ हवन। और जब यही बंद हो जाएगा तो वो भूखे मरने लगेंगे। तो जब भूख से मरेंगे तो हमारी शरण में आएंगे, तब देखा जाएगा कि उनको मार दिया जाए कि छोड़ दिया जाए।